नमस्कार में ग्लोबल मन्थन से आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के राशिफल में पहले बात करते हैं आज की पंचान की आज 11 अप्रेल 2023 है हिंदू वर्ष विक्रम समवत 2080 सके 1945 सूर्य उत्तरायन वसंत रितु है वैशाप क्रिश्न पक्ष पंचमी मंगलवार प्रात 7 बच के 17 मिनित तक रहेगी यदि आपकी यात्रा उत्तर दिशा की ओर हो तो तुलसी का पत्ता खाकर यात्रा कर सकते है राहुकाल दोपहर 3 बच के 49 मिनित से 5 बच के 34 मिनित तक रहेगा प्रात 9 बच के 31 बच के 5 मिनित तक चर्क मुहूर, 11.05 से दो बच के 14 मिनित तक लाव अमरित का मुहूर, 3.49 मिनित से 5 बच के 24 मिनित तक शुप मुहूर द रहेगा। आईये बात करते हैं, आज के विशेश का आज मंगलवार को बालाजी की पूझा और आराधना करने से सभी मनुकामना पूर्म होती है। मिथुन राशी साम के समय धन लाब के योग है, अपनी उर्जा को पहचाने समय का सही उप्योग करेगे, होवाहिक जीवन अच्छा रहेगा कर्क राशी आर्थिक तंगी दूर होगी, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जीवन साथी मददगार साबित होगा सिंग राशी नफरत की भावना महंगी पड़ेगी नए दोस्त बनेगे, दोस्तों की सहायता से अच्छा महसूस करेगे, किसी के कहने पर आप निवेश ना करेगे कन्या राशी साम के समय आराम आपके लिए आज जरूरी है, धन की कमी परिवार में विवाद लाएगी समय का पूरा उप्यो करेगे तुला राशी सेहत बढ़िया रहेगी आर्थिक तौर पर सुधार तय है शादी लायक युवाओं का रिष्टा तय हो सकता है आपका कम्यूनिकेशन और काम करने की क्षमता असरदार सिध्ध होंगे ग्रिश्चिक राशी अपना तनाव दूर करने के लिए परिवारवानों की मदद करेंगे अपनी भावनाओं को दबाए और चुपाए नहीं अपने जजबात दूसरों के साथ साजा करने से फाइदा मिनेगा आपके घर से जुड़ा निवेश फाइदे मन रहेगा धनों राशी दोस्तों के साथ शाम सुखद रहेगी नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को आज धन की बहुत आवशक्ता पड़ेगी घर में दूर के रिष्टेदार आ सकते हैं मकर राशी तंग आर्थिक हालाब के चलते कोई एहम काम बीच में अचक सकता है आपका जीवन साथ ही किसी फ्रिष्टे की तरह आपका बहुत ध्यान रखेगा माता के साथ आज आप अच्छा समय बिता सकते हैं कुम राशी आर्थिक रूप से आज आप काफी मजबूत नजर आएंगे ग्रह नक्षत्रों की चाल से आज आपके लिए धन कमाने के कई मौके बनेंगे दोस्त आपका फाइदा उठाएंगे मीन राशी धन को धार्मिक कार्य में लगाएंगे दुर्धटना के योग है सफन कर रहे धन का संचय करेगे अगर आपको आज का राशीफल अच्छा लगा हो तो विडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे धन्यवाद आपका दिन शुख हो